नमसकार, सांता क्रूज मुंबई स्थित, सनिष्ट सामाजी कार्यकर, श्रियाट कोटी मोटी पक्स स्थानकवासी जैन मुंबई संग के मैनेजिंग ट्रस्टी और सान्ता कुरूज वेस्ट स्थानकवासी संग के उप्रमुक और अन्यस संस्थाओं में कारेरत निलम स्टील कंपनी के स्रेष्टी वर्या उद्योग पती श्रियूद प्रेमजी बाई, जेठा बाई, डेडिया, कच भोजय वाला आज के संदेश कारेक्रम में अपना प्रती भाव उन्हीं के विचारों और सब्दों में सुनिये किया हम इन सभी संपतियों के प्रती अंडेखा तो नहीं कर रहे है आपके यूट्यूब पर संदेश सुनते आपकी साथ बात करने की प्रेरणा मिली और यहाँ संदेश आपको भेज रहा हूँ कुछ लोग जो कोराना के चेप का जोखिम नहीं समझते वो कह रहे है कि कोरोना की वज़ह से आर्थिक वंडी आ गई है सिर्फ भौक्तिक संपती के लिए जीते है उनको सिर्फ मुनाफा या नुकसान के सिवा और कुछ नहीं दिखता है लेकिन वोक्तिक संपती के सिवा और भी कुछ है जैसे की सारिरिक संपती, मानसिक संपती, संसकार संपती, परियावरणिय संपती, इतियाडी इतियाडी मुंबई जैसे महानगरों में जीवन रत के दोपईये की सम्तुला रखने के लिए कमाना बहुत जरूरी है लेकिन आज आदमी सिर्फ पैसे की पिछे डॉल लगा रखी थी उस पर लोकडाउन ने ब्रेक थमा दी है मैं महानगरों में बस रहे लोगों से या पूछता हूँ कि कभी आपको खुले आकास की और देखने की फुरसद मिली है आप सुबह तो जलद उट जाते हैं लेकिन भाग दोड की फिक्र में कभी पक्षियों का कलरव सुनाए आपकी बालकनी के पास सालों से खड़े हुए पेड़ की और देखने की फुरसद मिली है आप सुबह स्नान करके बालकनी में आके अपनी गड़ी या मॉबाइल में समय मिला के आपके बालकनी के पास खड़े हुए पेड़ की गटा को चीर के सामने कितने बज़े की लोकल बस खड़ी है या नास्ते के लिए सामने वाली होटल में क्या मिलेगा होटल खुली है या नहीं खुली है वह देखते है लेकिन पेड़ पर कौन सा नया पता फुटा या फुल खिले वहाँ नहीं देख सकते रात को जब वापिस गर पे आते हैं तो थकान की वज़ा से आपका सरीर दुख रहा है आप बैचेन होके ऐसी रूमें सो जाते हैं आपका सरीर सुद्ध ऑक्सिजन की जंखना कर रहा है लेकिन आप प्राप्त नहीं कर सकते सारी रीक बैचेनी की और देखा अंदेखा करके आप कल फलाने सोदे में कैसे मुनाफा किया जाए उस सोच में पड़ गए हो फलस्तरूप आपका मानसीक तनाव बढ़ जाता है लेकिन लोकडाउन ने यह सारी तकलिपें दूर कर दी है यहाँ यहाँ बात सच है कि लोगों की आमदनी बंद हो गई है लेकिन यह भी वास्तिविक है कि हमारे फिजूल खर्च भी बंद हो गए है आप सुबह उटकार बालकनी में खड़े होते उपर देखते है तो आपको सुब्र स्वच्छ आकास दिखता है पहले वानों की विमानों की आवाज दमधमाट की साथ सुनाई दे रही थी रोड पे चोबिस गंटे ट्राफिक दिखाई पड़ता था वह आज सांत और साप दिखाई दे रहा है आपकी सिहत बिगानने वाले रेस्टोरंट ओटले भी बंद है आपके गर की पासका पेड़ आपको दिखाई दे रहा है नई नई पते की टनिया फूट रही है कितने धेर सारे फूल हंसकर आपको सुप्रभाद कुड मॉर्निंग कह रहा है मुंबई जैसे महानगरों में रहते आज आपको अपने छोटे गांवाला बचपन याद आता है गर की रोटी खाने की वजह से आपकी सारीरिक तंदुरस्ती अच्छी हो जा रही है कोई मानशीक तनाव नहीं है आपको लगता है कि वक्तिक संपती ओनी जरूरी है लेकिन यह कुद्रती संपतियां को हम अंडेखा नहीं कर सकते बस लोक नावन से हमें यह सिक्था प्राप्ता करनी है